आखिर क्या खास है धूम सीरीज में? क्यों लोग धूम सीरीज की हर एक फिल्म देखने के लिए बेताब हो जाते हैं? मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ BOLLYGRAD Studioz में। धूम सीरीज में दरअसल एक शातिर और तेज चोर को दिखाया जाता है जो कि चोरी करता है और उसको जय और Ali मिलकर पकड़ते हैं। उस चोर के शातिर होने की वजह से इंस्पेक्टर जय को काफी मेहनत करनी पड़ी है ताकि वो चोर को कच्चे चिट्ठे खोल सके और उनके खिलाफ सारे सबूत जमा भी कर सके। इन सब के बीच काफी सारा एक्शन, ड्रामा और डांस दिखाया जाता है। फिल्म में काफी सस्पेंस भी क्रिएट किया जाता है जिससे दर्शकों को बार-बार बस यही लगता है कि क्या चोर पकड़ में आएगा और अगर आ भी गया तो आखिर कैसे प्रूव करेगा जय कि वो असल में एक चोर है। बस यही देखने के लिए तो लोग बेताब रहते हैं। आपको बता दें कि सीरीज की हर फिल्म में चोर का ज्यादा बड़ा रोल रहता है क्योंकि चोर को स्मार्ट, स्टनिंग, डैशिंग और एक हीरो के तौर पर दिखाया जाता है। चोर एक परफेक्ट प्लान तैयार करता है और उसका दिमाग पुलिस से भी तेज चलता है। वो इतना शातिर होता है कि वो पुलिस से हमेशा दो कदम आगे चल रहा होता है। इसमें चोर के किरदार को कितना शानदार और मजेदार दिखाया जाता है कि बाहर तो दर्शक भूल जाते हैं कि वो एक चोर या विलन है और उसके ही दीवाने हो जाते हैं। उसको नहीं पकड़े जाने की दुआ भी करते हैं और साथ ही चाहते हैं कि बस कैसे भी वो बच निकले। धूम सीरीज की एक और खास बात यह है कि फिल्म की कहानी इसमें हमेशा तगड़ी होती है। वो वाकई दर्शकों को भी ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि आखिर चोर ने किया कैसे, क्या है इसके पीछे का लॉजिक। कभी-कभी तो फिल्म देखते देखते दर्शकों को लगता है कि फिल्म में कोई घिसा पिटा लॉजिक दिखाकर दर्शकों को बेवकूफ बना जाएगा, पर ऐसा कभी नहीं होता। जब दर्शकों को पूरी कहानी दिखाई जाती है तो वो ना केवल इससे बेहद पसंद करते हैं बल्कि वो फिल्म की कहानी की तारीफ करते नहीं थकते। फिल्म की सबसे खास बात ये होती है कि फिल्म के सस्पेंस को एक-एक कर दर्शकों के सामने खोला जाता है। फिल्म में ऐसे कुछ भी चीज नहीं दिखाई जाती जो देखकर दर्शकों को लगे कि ये तो संभव ही नहीं है, या फिर दर्शकों को लगे कि कुछ भी दिखा दिया। शानदार कहानी और अकलपन सस्पेंस की वजह से ही दर्शक धूम सीरीज के लिए हमेशा से उत्सुक रहते हैं। तो क्या आपको लगता है कि धूम 4 में भी ऐसी ही कहानी होगी जो दर्शकों को पसंद आएगी? कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Script written by Sanskriti Jalan.